नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। ये हमारा पहला एक्सपेरिमेंट है class 12th बायोलो बायोलॉजी का। और यहाँ पर पहला जो एक्सपेरिमेंट है उसका उद्देश्य है स्लाइड द्वारा परागण अंकुरण का अध्ययन करना। तो, तो सबसे पहले इसमें हम सामग्री लेते हैं और सामग्री में क्या है दोस्तों, बोरिक अम्ल है दस एम जी, मैग्नीशियम सल्फेट बीस एम जी, पोटेशियम नाइट्रेट दस एम जी और आंसुत जल सुक्रोज दस ग्राम, कवर स्लिप, कांच की स्लाइड, बीकर, सूक्ष्मदर्शी, ग्लिसरीन, ड्रॉपर, सुई इत्यादि इसमें हम लोग आवश्यक उपकरण का उपयोग करते हैं। इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहां से जाके आप अपलोड कर लीजिएगा। और किस टेलीग्राम पर मिलेगा, एल्केम स्टडी टेलीग्राम चैनल पर इसका फुल पीडीएफ मिल जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसके बाद जो हम सिद्धांत लिखते हैं, सिद्धांत में क्या होगा, तो सिद्धांत में इसमें हम लिखेंगे, सिद्धांत में परागण कण होता है, ठीक है, सूक्ष्म नर बीजाणु नर युग्मकों नर युग्मकोविद बनाते हैं। यह प्रक्रिया परागणों के अंकुरण के बाद होती है। परागण परागकोश से वर्तिकाग्र पर जल या कीटों द्वारा स्थानांतरित हो जाते हैं, ठीक है ना। फिर परागकणों की रचना, परागकणों की रचना सामान्यतः परागकण गोलाकार या तिकोने होते हैं। परागकणों का बाहरी मोटा आवरण बाह्य चोल तथा आंतरिक पतला अस्तर होता है दोस्तों, और बाह्य चोल खुरदुरा होता है। परागकणों में अंकुरण छिद्र होते हैं। फिर विधि, विधि में आप देख रहे हैं, सर्वप्रथम एक साफ व स्वच्छ स्लाइड पर परागकणों को डाला जाता है। दूसरी, दूसरे राउंड पर क्या करते हैं, एक बूंद ग्लिसरीन डालकर एक कवर स्लिप लगा दी जाती है। तत्पश्चात सूक्ष्मदर्शी की सहायता से स्लाइड का अवलोकन किया जाता है। परागकणों की सहायता का अध्ययन किया जाता है। परागकणों के अंकुरण के अध्ययन के लिए एक पोषण खोल बनाया जाता है। इसके जल मात्रा दस मिली है, ठीक है ना। तो इस तरीके से दोस्तों हम यहाँ पे इसे समझ सकते हैं। ओके, निरीक्षण में और इनके जो फिगर बने हैं बना लीजिएगा, ठीक है ना। स्पष्ट आपको फिगर दिखाई पड़ रहे हैं और अंकुरण की विभिन्न अवस्थाएं और इसमें लास्ट में सावधानियां, कोई भी प्रयोग करना है उसके लास्ट में हम सावधानियां लिख देते हैं। इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देंगे, वहां से जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।